इस साल WWE कुछ न कुछ करी जा रही है ताकि audience उनको देखे तो draft आ रहा है Friday October 9th को and guys इस बार भी आज है Superstar Smackdown पर pick किये जाएंगे और आज है Superstar Roper so आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा वो top 5 Superstar जो दावार रखते हैं number 1 pick होने का है at draft 2020 बस guys आपका एक काम है आज सब्सक्राइम आर देना अगर आप मेरे तरह wrestling एफैन उसके साथ नोडिकेशन बेल उन कर देना और लाइक मार के विटेंडर लोगा देना मैंने में सोगे लेट्स गो फो फो दो वीडियो वे स्वाहन जी प्रियम बित्रो जैसे भी मैं रैंकी करूंगा top 5 Superstar की वो बेस्ड होगी उनकी performance जो उन्होंने पिछले महीने की है सुचल यह विदाउट किसी देरी के number 5 पर चलते है Monday Night Messiah Seth Rollins गैस एक चीज कभी भी मत भूलेगा 2016 में number 1 pick पहले भी रह चुके है Seth Rollins जो Seth Rollins की सबसे बड़ी खास है उनको number 1 pick बना सकती है वो है उनकी storylines में अच्छी तरह से घुस जाना और इस पिछले एक महीने की बात की जाए बहुत जादा match जीते हैं बहुत ही कमारे है Dominic के साथ cage match था वो भी जीत गए थे So yes Seth Rollins से number 5 पर एक और superstar है number 5 पर जो है smackdown से Seth Rollins के move बोले भाई the phenomenal one AJ style यहाँ पर मैं Jeff Hardy को भी रख सकता था लेकिन guys AJ style को अगर आफ face बोलोगे face character play करना है वो भी कर लेगा अगर heel बोलोगे वो भी कर लेगा यह बहुत बड़ी खास है डबली डबली के superstar की So इसलिए मैंने को Seth Rollins के साथ रखा है number 5 पर चलिए number 4 पर चलते हैं Number 4 Fiend Fiend number 4 पर इसलिए आया क्योंकि इसकी performance बहुत जादा down हो चुकि है बहुत जादा match हार लिए पिछले एक दो महीने में Guys यहाँ पर बात यह नहीं की हार रहे हैं लेकिन कैसे आरहे हैं यह important है WWE का इतना बड़ा superstar हो के भी एक हफते में title हार जाना जिसके यह बहुत बड़ी momentum लूज है Guys रोम और रेस के आने के बाद Fiend भी फीके पड़ गए हैं उनके सामने और SmackDown पर बहुत कम दिखाई देते हैं यह था reason इनको number 4 रखने का चलिए number 3 पर चलते हैं दे वाइपर दे एक्स प्रेंटर रेंडी ओटन रेंडी ओटन क्लैश ओचेंपियों 2020 में तो हार गए लेकिन कैसे यार एक तरह से चीटिंग ते और उन्होंने बदला भी ले लिया कैसे लेजेंड को डिस्टोई कर दिया कल रो पर रेंडी ओटन जब लेजेंड्स लाओं के दरवाजे पर पूंचे जैंग उन्होंने क्या बोला होगा नौक नौक तेरा सांप आया पिछले एक महीने से बहुत ही अच्छी परफॉर्मेस रही है रेंडी ओटन की डबली डबली ने मेरे ख़र टीज कर दिया कि डू में फिर होने वाला है है लिन असल में इस आप किसके साथ हो कमेंट्स में जूर बताएगा आपको पता है मैं हार्ड भी देता हूँ अगर मैं बोलू तो मैं चाहूँगा कि रेंडी ओटन अब जी जाए बहुत ही टाइम हो गया है इसी वीडियो में आपको बता दूगा कि नंबर टू पर फीमेल भी हो सकती है और उसका नाम है बेली बेली ने 2020 में बहुत ही अच्छा काम किया है पूरा अपना करेक्टर हीलता है जो बहुत अच्छे से निभाई है इसलिए मेल को छोड़कर अगर फीमेल में कोई पिक हो जोक सपार्ट गाईस रोमर रेंस बनना चाहिए यार इसी कोई नंबर वन पिक होना चाहिए क्योंकि पिछले महीने में सबसे जाधा अच्छी परफोर्मेंस जिसकी रही है वो है रोमर रेंस की रिटर्न के बाद एक हफते में ही जीतना यूनिवर्सल डाइटल बहुत वीडियो देखने तो मेल सूपरस्टार की बात होगी है नंबर वन पिक पर अब फीमेल की भी बात कर लेते हैं नंबर टू पर बेली थी है नंबर वान पर है ओसका गईस इसका मेन विजन क्या है ओसका का इतना शुशील वाला डांस मतलब मज़ा आ जाता है यार बढ़ ग जा है यार जाता है